नमस्कार, इस वीडियो में हम जानेंगे Mustard Sawfly के बारे में, जो कि mustard में लगने वाले प्रमुख कीट में से एक है। तो आइए जानते हैं Mustard Sawfly का होस्ट रेंज क्या है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या, कहाँ कहाँ है, इसका बायोनॉमिक्स क्या है, क्या है और इसका नेचर और डैमेज क्या है और हम इसका किस तरह से मैनेजमेंट करें, आइए जानते हैं। Mustard Sawfly का scientific name Athalia lugens proxima है और इसकी ऑर्डर Hymenoptera है और इसका फैमिली Tenthredinidae है। तो अब चूँकि ये Mustard Sawfly का ऑर्डर Hymenoptera है और Hymenoptera के होने के कारण ये एक्सेप्शन केस है ये Mustard Sawfly. Hymenoptera order की जितनी मैक्सिमम इंसेक्ट हैं वो या तो प्रीडेटर है या तो पैरासिटोइड है। हम लोगों ने देखा कि मैक्सिमम जो pest है वो हेमिप्टेरा, लेपिडोप्टेरा, कोलियोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती है, लेकिन ये Mustard Sawfly एक एक्सेप्शन है, एक अपवाद है जो Hymenoptera से बिलोंग करती है। ये बहुत बार परीक्षा में पूछी भी जाती है। तो आइए जानते हैं Mustard Sawfly के बारे में। तो Mustard Sawfly का डिस्ट्रीब्यूशन पूरे वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है। ये इंडोनेशिया, ताइवान, म्यांमार और पूरी, पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब फैलाव है। अब इसका होस्ट रेंज क्या क्या है? तो इसका होस्ट रेंज जितने सारे क्रूसीफर्स ऑयल सीड्स है, मतलब क्रूसीफर्स से बिलोंग करने वाले तिलहन फसल हैं, जैसे तोरिया, सरसों, राई, तारामीरा और फिर ब्रासिकेसी मतलब क्रूसीफेरस जो भी वेजिटेबल्स है जैसे केबज, कोली, केबेज, कॉलीफ्लावर, ब्रोकली, नॉलखोल, ये सब में भी इसका आक्रमण देखा जाता है। तो अब आइए जानते हैं कि इसका बायोनॉमिक्स क्या है, इसका लाइफ साइकिल क्या है। तो अब देखते हैं इसका बायोनॉमिक्स क्या है। तो जो डार्क ग्रीन लार्वा होता है, इसका जो लार्वा डार्क ग्रीन कलर का होता है और इसमें eight pairs of abdomen, abdominal prolapse होते हैं और इसमें फाइव ब्लैक स्ट्रिप्स होते हैं बैक में और जो भी बॉडी होता है वो रिंकल्ड अपीयरेंस का होता है, सिकुड़ा हुआ अपीयरेंस का होता है। और एक फुल ग्रोन लार्वा सोलह से अट्ठारह मिलीमीटर लेंथ का होता है। तो आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरह से ग्रीन कलर का है लार्वा, और आप बैक में देख सकते हैं कि स्ट्रिप पाया गया इस, इस एरिया में। तो इस तरह से आप लार्वा को पहचान सकते हैं। अब जो भी एडल्ट होता है वो स्मॉल ऑरेंज येलो कलर का होता है और उसके बैक में बॉडी में ब्लैक मार्किंग होते हैं और स्मोकी विंग्स होता है जिसमें ब्लैक वेंस होते हैं। तो आप फर्स्ट पिक्चर में जो फर्स्ट स्लाइड था उस स्लाइड में आप देख सकते हैं किस तरह ऑरेंज कलर का है, आप देख सकते हैं ऑरेंज कलर का है और फिर ब्लैक कलर का मार्किंग भी है और उसमें फिर वेंस भी, ब्लैक वेंस भी प्रेजेंट है। इस तरह से आप Mustard Sawfly की पहचान कर सकते हैं।
अब हम देखेंगे कि इसका जो Mustard Sawfly कब ब्रीड करता है। तो Mustard Sawfly का ब्रीडिंग मैक्सिमम अक्टूबर से मार्च के बीच होता है। और Mustard की भी खेती कब होती है? यही रबी के सीज़न में, और रबी सीज़न भी लगभग यही आसपास होता है, अक्टूबर से मार्च तक लेकर रबी की फसल चलती है। तो अब जो एडल्ट होता है वो इमर्ज करता है कब, कहाँ, अरे कोकून से अक्टूबर में, चूँकि प्यूपेशन होता है इसका कोकून में होता है, तो अर्ली अक्टूबर में ये इमर्ज करता है। और एडल्ट कितने दिन तक लिव करता है? दो से जिंदा रहता है दो से आठ दिन तक, और वो तीस से पैंतीस अंडा सिंगली ले करता है। कहाँ कहाँ ले करता है? स्लिट्स में। अब स्लिट्स बनाती कैसी है ये Mustard Sawfly? अब इसी कारण से इसका Sawfly Mustard Sawfly क्यों कहा गया, ये भी बहुत ही जानने लायक है। क्योंकि सो जो उसका जो ओविपोजिटर होता है वो आरी आर, आर आरी की तरह होता है। आरी में जिस तरह उसके टूथ टूथ लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसी तरह इसका ओविपोजिटर में सो लाइक स्ट्रक्चर होता है, जिसके हेल्प से ये स्लिट बनाती है। कहाँ बनाती है? Under side of the leaf margin में, और वहाँ फिर एग ले करती है। एक पीरियड चार से आठ दिन का होता है और लार्वा फीड करता है एक्सपोज होकर तीन से छः का ग्रुप बना करके लीव में मॉर्निंग और इवनिंग टाइम में फीड करता है, और वो हिडन रहता है, डे टाइम में वो छिपे हुए रहता है। और जब हम लोग प्लांट को जब डिस्टर्ब करेंगे तो वो फॉल करते हैं ग्राउंड में, और फॉल करने के बाद वो फेन डेथ करते हैं, मतलब वो मरने का नाटक करते हैं। तो मरने का एक्ट करने मतलब वो मरते नहीं हैं, मतलब मरने का बहाना करते हैं। तो इस एक्टिविटी को फेन डेथ बोलते हैं या फिर थैनेटोसिस बोलते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक्टिविटी करती है। और इस लार्वा का, इसका लार्वा का सात इंस्टार होता है और लार्वा पीरियड सोलह से पैंतीस दिन का होता है। और प्यूपेशन मैंने बताया कि कहाँ होता है, कोकून में होता है। तो वाटर प्रूफ ओवल कोकून में सॉइल में इसका प्यूपेशन होता है और प्यूपल पीरियड ग्यारह से इकतीस दिन का होता है। और इसी तरह इसका लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है इकतीस से चौंतीस दिन में इसका लाइफ साइकिल पूरा होता है। और इसी तरह से जो अक्टूबर से मार्च के बीच दो से तीन जनरेशन कंप्लीट कर देती है। इसी तरह हम लोगों ने देखा था कि Mustard aphid भी मल्टीवोल्टाइन थी, अब Mustard Sawfly भी मल्टीवोल्टाइन है। तो अब हम लोग पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह ब्रीडिंग स्टार्ट होता है। तो आप देख सकते हैं कि एडल्ट ब्रीडिंग कर रहा है अक्टूबर से मार्च के बीच और 30 से 35 एग ले कर रहा है। उसके बाद एक से फिर फिर हेच हो रहा है चार से आठ दिन में, फिर लार्वा बन रहा है, फिर लार्वा का सेवन स्टेज हो रहा है कंप्लीट और फुल ग्रोन लार्वा हो जा रहा है। फिर सोलह सौ पैंतीस दिन के बाद वो प्यूपल स्टेज में आ जा रहा है, प्यूपल स्टेज हो रहा है उसका, प्यूपा बन रहा है। फिर ग्यारह से इकतीस दिन के बाद फिर इमरजेंस हो रहा है।
और फिर अर्ली अक्टूबर में फिर इमरजेंस हो गया। और इस तरह से दो से तीन जनरेशन अक्टूबर से मार्च के बीच कंप्लीट करता है। और ये क्या हो गया कि इसका लाइफ साइकिल इकतीस से चौंतीस दिन में कंप्लीट होता है। अब हम देखेंगे कि इसका नेचर ऑफ डैमेज क्या है। तो नेचर ऑफ डैमेज में क्या है कि इसका डैमेजिंग स्टेज क्या है। तो इसमें ओनली लार्वा जो ग्रब्स है वो सिर्फ ग्रब्स ही डिस्ट्रक्टिव होते हैं। वो क्या करते हैं, वो लीव्स में होल बनाते हैं और होल जो भी होल बनाते हैं और जो भी यंग ग्रोथ होता है उसको प्रीफर करते हैं और उसको स्क्लेरोटाइज कर देते हैं लीफ को पूरी तरह कम्प्लीटली। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह पूरी तरह से स्क्लेरोटाइज कर दिया है लीफ को। और ये रहा लार्वा, और लार्वा ने किस तरह से स्क्लेरोटाइज कर दिया है। अब हम देखेंगे कभी-कभी क्या करता है कि सूट का जो एपिडर्मिस को भी वो ईट कर देता है। तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, आप इस, इस पिक्चर में देख सकते हैं कि सूट पर भी अटैक किया है लार्वा ने और फिर सूट का एपिडर्मिस भी फेड कर रहा है। अब हम देखेंगे जो भी आ, का क्या होता है कि सीडलिंग क्या हो जाता है, मर जाता है, सुकुम्ब कर जाता है, मतलब ये डाई कर जाता है, इससे क्या हो जाता है सीडलिंग। और ओल्डर प्लांट में क्या होता है, जो ओल्डर प्लांट पे अटैक करती है तो क्या होता है कि सिलिक्वा में सीड फॉर्मेशन नहीं होता है। हम लोगों ने जाना कि Mustard के पोट को सिलिक्वा बोलते हैं, तो सिलिक्वा में सीड फॉर्मेशन नहीं होता है। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह से अटैक हुआ है Mustard Sawfly का पोड में। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि Mustard Sawfly का अटैक हुआ है सिलिक्वा में। इस तरह से Mustard Sawfly डैमेज करती है ओल्डर स्टेज में, ओल्डर प्लांट में। अब हम जानेंगे कि इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे, इसका हम लोग प्रबंधन किस तरह से करेंगे। तो आइए जानते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण होती है कोई भी pest की मैनेजमेंट। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो भी प्यूपा होता है वो सॉइल में प्यूपेशन करता है, तो हम लोग समर प्लाविंग करेंगे। समर प्लाविंग से क्या होगा कि जो भी प्यूपा होगी वो एक्सपोज हो जाएगी। एक्सपोज होने के कारण प्रीडेटर के द्वारा वो फीड प्रीडेट हो जाएंगे या फिर हीट से मर जाएंगे। और इसी तरह हम लोग अर्ली सोइंग भी कर सकते हैं। अर्ली सोइंग से भी हम लोग Mustard Sawfly के अटैक को रोक सकते हैं। हम लोग क्लीन कल्टीवेशन करेंगे और हम लोग क्या कर सकते हैं कि जो भी सीडलिंग स्टेज है वो बहुत ही क्रूशियल होता है। सीडलिंग स्टेज के दौरान ही Mustard Sawfly का सबसे ज़्यादा आक्रमण होता है और Mustard Sawfly का आक्रमण होने के कारण जो भी फोलियर डिस्ट्रॉय हो जाता है, फोलिएज डिस्ट्रॉय हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो हम लोग क्या करेंगे कि सीडलिंग स्टेज के दौरान इरिगेशन अप्लाई करेंगे और जो भी इरिगेशन अप्लाई करने, कर, करने से क्या होगा कि जो भी लार्वा वो मर जाएगा पानी में डूबने के कारण। और कभी-कभी जो सीवियर कोल्ड भी होता है वो pest लोड को कम करता है, मतलब pest का पॉपुलेशन को कम करता है कभी-कभी सीवियर कोल्ड हो जाने के कारण। हम लोग क्या करेंगे, कलेक्शन और डिस्ट्रक्शन ऑफ ग्रब्स, जो भी लार्वा है उसका कलेक्शन और डिस्ट्रक्शन करेंगे। कब करेंगे, मॉर्निंग और इवनिंग में, क्योंकि हम लोगों ने देखा कि डे टाइम में वो छिपी हुई रहती है जो भी लार्वा रहती है, और मॉर्निंग और इवनिंग में ही वो ग्रुप में फीड करने आती है। तो हम लोग मॉर्निंग और इवनिंग में ही कलेक्शन कर सकते हैं और डिस्ट्रक्शन करेंगे। अब हम लोग प्रीडेटर बायोलॉजिकल कंट्रोल के रूप में पर परलिसस सिंगुलेटर का भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि ग्रब का पारासिटोइड है, ये सब का भी हम लोग बायोलॉजिकल कंट्रोल में यूज़ कर सकते हैं। या फिर हम लोग बैक्टीरिया का भी यूज़ कर सकते हैं, सीरेटिया मेरेसेसेंस का, जो कि लार्वा को इन्फेक्ट करती है, लार्वल लार्वा में इन्फेक्शन क्रिएट करती है। अब हम लोग केमिकल कंट्रोल में देखें तो सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं इमिडाक्लोप्रिड सेवेंटी डब्ल्यू एस से 700 ग्राम इमिडाक्लोप्रिड लेंगे 100 के जी सीड को ट्रीट करने के लिए। अब हम लोग क्या कर सकते हैं कि आप फोलियर स्प्रे कर सकते हैं डाइमेथोएट थर्टी परसेंट इसी का दो सौ चौंसठ एम एल का उपयोग करेंगे, 200 से 400 लीटर प्रति पानी में घोल बना करके प्रति एकड़ छिड़काव करेंगे। इस तरह से हम लोग Mustard Sawfly का मैनेजमेंट कर सकते हैं। हम लोगों ने जाना Mustard Sawfly के बारे में, ये Hymenoptera ऑर्डर की है जो कि एक्सेप्शन केस है। इसका होस्ट रेंज जाना, इसका हम लोग nature of damage damaging stage जाने, किस तरह डैमेज करती है, और हम इसका मैनेजमेंट जाने। तो इस तरह से हम लोगों ने Mustard Sawfly के बारे में पूरी तरह से जाना। धन्यवाद। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।